नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। नए किसान कानून को लेकर सरकार और किसान आमने सामने हैं। तकरीबन दो महीने से किसान इन कानूनों को रद्द करने की मांग लेकर दिल्ली से सटी सीमाओं पर आंदोलन कर रहे हैं। किसानों के इस आंदोलन को लेकर अब तक 11 दौर की बातचीत हो चुकी है, मगर कोई हल नहीं निकला है। अब किसान 26 तारीख को ट्रैक्टर मार्च निकालने की पूरी तैयारी कर चुके हैं। अगर ऐसा होता है तो ये कोई पहली बार नहीं होगा। इससे पहले भी गणतंत्र दिवस के ऐतिहासिक परेड में ट्रैक्टर की परेड निकल चुकी है, मगर फर्क इतना था कि ये विरोध में निकल रही है और वो शान में निकली थी। दिल्ली के अलग अलग सीमाओं पर पिछले 55 दिनों से चल रहे किसान आंदोलन को लीड कर रहे किसानों के संगठन भी इस बार 26 जनवरी पर दिल्ली की आउटर रिंग रोड पर ट्रैक्टर परेड निकालने की घोषणा कर चुके हैं। दरअसल सोशल मीडिया पर खाक छानते हुए एक तस्वीर पर निगाहें टिक गई। यह तस्वीर उन्नीस सौ बावन गणतंत्र दिवस परेड की बताई जा रही है। जब News World India ने इस तस्वीर को देखने के बाद कुछ ऐतिहासिक पन्नों को पलटा तो सामने आया है कि वो जो नज़ारा इस तस्वीर में दिखा है वो हकीकत में हिंदुस्तान की तस्वीर थी। 26 जनवरी को संविधान लागू किया गया था। आज़ादी के बाद से ही हर साल ये परेड बहुत ही खास होती है। राजपथ पर होने वाली इस परेड में देश के हजारों लोगों के साथ राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और विदेशी मेहमान भाग लेते हैं। हालांकि कोरोना के चलते इस बार ये नज़ारा कुछ फीका जरूर दिखेगा, लेकिन इसकी रही सही कसर किसान पूरी करने की ठान चुके हैं। परेड में भारतीय सेना के शौर्य और भारतीय संस्कृति की झांकियां निकाली जाती है। हालांकि कोरोना की वजह से इस बार कोई विदेशी मेहमान या शिरकत नहीं कर रहा है, मगर हर साल किसी न किसी देश का मुखिया बतौर मुख्य अतिथि यहां पर शिरकत करता रहता है। दिल्ली अबाइड विद मी की धुन बजाई, तभी से हर साल यह धुन बजती रही है। लेकिन इस परेड में ट्रैक्टर भी शामिल हुए थे। इन ट्रैक्टर में भारतीय संस्कृति की झलक देखी गई थी, जिसमें मशीन का चिन्ह भी शामिल किया गया था। इसके अलावा इन्हीं ट्रैक्टर झांकियों में सफेद कबूतर को भी दर्शाया गया था, जिसका मतलब था कि यह मुल्क शांति पसंद करता है। कोलकाता में मौजूद अखिल भारतीय किसान संघर्ष एवं समन्वय समिति के सदस्य योगेंद्र यादव ने बताया कि पूर्व सैनिकों के साथ हमने एक खाका तैयार किया है, जिसके आधार पर कुछ ट्रैक्टरों को विशेष रूप से तैयार किया जाएगा। हमारी कोशिश है कि जिस तरह राजपथ पर अलग-अलग जगहों की झांकियां निकलती हैं, उसी तरह हमारी ट्रैक्टर परेड में भी देश हर राज्य के कम से कम एक झांकी हो, जिसमें हम वहां के किसानों की दशा को दिखाएंगे।
26 तारीख को गणतंत्र दिवस पे गण की प्रतिष्ठा बनाने के लिए, क्योंकि तंत्र था जो गण के ऊपर बैठ गया था, गण की प्रतिष्ठा को बनाने के लिए किसान गणतंत्र दिवस परेड करेगा इस देश में पहली बार। मगर आप सबके माध्यम से हम देश भर के किसानों को कहना चाहते हैं, पिछले दो महीने से आपने बेसब्री से बहुत दुख के साथ इंतजार किया है।
और अफसोस है कि वो बातचीत आज भी सरकार के अड़ियलपने की वजह से टिक नहीं पा रही है। लेकिन 26 जनवरी को हम अपने दिल की भावना व्यक्त करने अपनी राजधानी के अंदर जाएंगे और एक ऐसी ऐतिहासिक किसान परेड होगी, किसान गणतंत्र परेड होगी जैसी इस देश ने कभी नहीं देखी, शांतिपूर्वक होगी और इस देश के गणतंत्र दिवस परेड पे या इस देश की सुरक्षा आन बान पे कोई छींटा नहीं पड़ेगा।
जिस तरह झांकियों के साथ लोग चाहते हैं, उसी तरह इन झांकियों के साथ भी उन राज्यों के किसानों की वेशभूषा में लोग चलेंगे। हर ट्रैक्टर पर तिरंगा झंडा और किसान संगठनों के झंडे लगाए जाएंगे। साथ में देशभक्ति के गीत भी चलाए जाएंगे। ट्रैक्टर परेड में पूर्व सैनिक, मेडल विजेता, खिलाड़ी और महिलाओं के अलावा kisan andolan के दौरान शहीद हुए किसानों के परिजनों को शामिल करने का भी प्रयास जारी है। साथ ही पूरी दिल्ली की जनता को खुला न्योता दिया जाएगा कि लोग अपने घरों से बाहर निकलकर सड़कों पर आएं और ट्रैक्टर परेड और किसानों की झांकियों को देखें। इसके लिए उन्हें कोई वीआईपी निमंत्रण या टिकट लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।